नमस्कार, Devbhoomi IAS academy के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज का दिन गणतंत्र दिवस का दिन है, 26 जनवरी 2024 की सभी को शुभकामनाएं। देश के प्रत्येक नागरिक को, देश के प्रत्येक वीर सिपाही को मेरा नमन। और Devbhoomi IAS Academy की तरफ से गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में पद्म पुरस्कारों की जो घोषणा की गई है, उन पद्म पुरस्कारों की जो लिस्ट भारत में लगभग 132 लोग हैं, उन सबको हमारी तरफ से अनेक अनेक शुभकामनाएं। और उसमें से भी सबसे बड़ा नाम जो उत्तराखंड के अभी यशवंत सिंह कठौच जी, उनको हमारी तरफ से विशेष बधाइयाँ। चूँकि मैं व्यक्तिगत स्तर पर एक इतिहास का स्टूडेंट रहा हूँ और यशवंत सिंह जी कठौच जिन्हें कई पुस्तकें यहाँ पर लिखी हुई हैं और उत्तराखंड के इतिहास में एक बहुत बड़ा नाम है माननीय यशवंत सिंह कठौच। फिर से आपको बधाइयाँ सर, बहुत बहुत। और आज का दूसरा मैसेज मेरे लिए कि ये उत्तराखंड ईयरबुक विंसर प्रकाशन की तरफ से पिछले 24 सालों से उत्तराखंड विंसर ईयरबुक अपनी सेवाएं दे रही है और इसकी प्रासंगिकता के बारे में कोई प्रश्न चिन्ह नहीं उठाया जा सकता और ये बताने की बात नहीं है। और विंसर प्रकाशन ने इस बार भी अपनी ईयरबुक 2024 नाम से प्रकाशित कर ली है और ये मार्केट में सस्ते दामों में मिल जा रही है। और सबसे बड़ी बात, इस बार इस ईयरबुक में मेरे द्वारा भी बहुत सारे लेख लिखे गए हैं, तो कोशिश की गई है कि उत्तराखंड यूकेपीएससी मेंस और आरओ ईआरओ के मेंस को मद्देनजर रखते हुए इसमें ऐसा कुछ कंटेंट डाला जाए ताकि आने वाले समय में ये मेंस और करंट अपडेट्स के लिए एक महत्वपूर्ण बुक साबित हो। इसलिए उम्मीद करता हूं कि इसके कुछ विशेष तथ्य, मतलब वार्षिकी बजट तो इसमें है ही है, लेकिन कुछ ऐसे विशेष टॉपिक भी इसमें डाले हुए हैं। मैंने वैसे विशेष टॉपिक को अलग से कवर कर रखा है कि एक तो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम है पूरे साल का, यानी 2023 का current updates, Indian current updates 2023 का कंप्लीट है इसमें। और पांच राज्यों का विधानसभा जो चुनाव है उसकी डिटेल है इसमें और पार्टियों के नाम वगैरह सब। और उसमें एशियन गेम्स का, एशियन पैरा गेम्स का पूरा डिटेल मिलेगा आपको ये तो। और जी ट्वेंटी का संपूर्ण इतिहास इसमें है जो मैंने खुद लिखा हुआ है। और महिला आरक्षण विधेयक है इसमें एक मेंस का टॉपिक है जो। और चंद्रयान मिशन है, इजराइल फिलिस्तीन विवाद जो चल रहा था उसके बारे में है, नई संसद भवन का पूरा डिटेल है। इसके अलावा जो इसकी खास खास बातें हैं, जो मुझे, मैंने इसको पढ़ लिया है वैसे, जो मुझे सही लगी है उसमें कुछ खास बातें, एक तो इसमें उत्तराखंड प्रौद्योगिकी, विज्ञान और प्रौद्योगिकी करके एक टॉपिक है जो आपके आर ओ, ए आर ओ और पी सी एस मेंस में काम आएगा। इसके लास्ट टॉपिक यहाँ पर उत्तराखंड में विज्ञान और प्रौद्योगिकी, थोड़ा सा ये टॉपिक आपके काम आएगा जो मेंस के लिए खासकर मैं बता रहा हूँ। और जो विशेष टॉपिक यहाँ पर मत ध्यान रखे गए हैं उसमें उत्तराखंड की लोक भाषाओं में उत्तराखंड की लोकोक्तियों का जो जिक्र हुआ है, कुमाऊनी और गढ़वाली लोकोक्तियाँ, एक टॉपिक यहाँ पर है विशिष्ट शब्दावली करके, कुमाऊनी गढ़वाली शब्दावली का एक टॉपिक जो दिया है ये खास अट्रैक्टिव है। और जो अन्य चीज थी इसमें, जैसे जनगणना के टॉपिक हैं, बजट के टॉपिक हैं, वन संपदा के टॉपिक हैं, मतलब हिस्ट्री की बहुत डिटेल नहीं होने के बावजूद भी बुक में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो करंट अपडेट्स के लिए बहुत ज़रूरी हैं और उनकी पूरी डिटेल है। उम्मीद करता हूं कि ये बुक आपके हाथों तक पहुंच जाएगी। और इसमें ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 का डिटेल है जो देहरादून में इस बार हुआ था, और करंट की बहुत, बहुत सारी चीज़ों का थोड़ा डिटेल भी मिल रहा है। तो मुझे लगता है कि जो हमने इस बार विंसर के माध्यम से उत्तराखंड के इतिहास और भूगोल पर पुस्तक लिखी थी, उसका ठीक-ठाक रिस्पॉन्स होने के बावजूद भी ये ईयर बुक अपने आप में अपना महत्व रखती है। इसलिए उम्मीद करता हूं कि जो खासकर मेंस के स्टूडेंट हैं, आर ओ, ए आर ओ और पी सी एस आने वाले भविष्य में जो देना चाह रहे हैं, उनको भी ये बुक अपने पास रखनी ही पड़ेगी। अपने लाइब्रेरी में एक और बुक आप इकट्ठा कर लीजिए। उम्मीद करता हूं कि ये बुक आपके हाथों तक पहुंच जाएगी। और शुरुआत करता हूं आज की करंट अपडेट्स की, और जनवरी 2024 से शुरुआत करता हूं और दिसंबर तक ये चलता रहेगा। उत्तराखंड करंट अपडेट्स जनवरी 2024, 2023 में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स भी मिला था और फिर से उम्मीद कर रहा हूं कि 2024 में भी आपके साथ लगातार बना रहूंगा उत्तराखंड और इंडियन करंट अफेयर्स के साथ। चलिए शुरुआत कर देता हूं बिना रुके, काफ़ी समय लिया है आपका। उत्तराखंड करंट अपडेट्स पहला ही क्वेश्चन है, 23 से 31 जनवरी 2024 तक लाल किले में आयोजित भारत पर्व में उत्तराखंड की झांकी की थीम क्या होगी? तो इसका आंसर है विकसित उत्तराखंड होगी इस बार झांकी की थीम। लेकिन जो 26 जनवरी के गणतंत्र दिवस परेड पर जो हमारी झांकी शामिल होने वाली थी, इस बार उसे मौका नहीं मिल पाया है, जबकि 2023 में हमारी झांकी पूरे भारत में प्रथम स्थान पर रही थी, ये आपको पता है। लेकिन इस बार 23 से 31 जनवरी तक जो लाल किले में भारत पर्व आयोजित मनाया जा रहा है, उसमें उत्तराखंड की झांकी जो प्रस्तुत होगी वो विकसित उत्तराखंड होगी। अच्छा, ये झांकी का जो मॉडल होगा वो सूचना और लोक संपर्क विभाग द्वारा तैयार किया गया है और इसकी थीम विकसित उत्तराखंड मेन जो बात थी, थोड़ा सा इसका मॉडल दिखाना चाहूंगा आपको। ये इस टाइप से कुछ है विकसित उत्तराखंड, जिसमें सामने एक महिला स्वागत करते हुए दिखाई गई है और इसमें होम स्टे योजना के बारे में भी दिखा रखा है। थोड़ा सा पढ़ेंगे तो और डिटेल हो जाएगा, खास खास क्या क्या बातें हैं इसमें। तो थोड़ा सा आपके सामने क्या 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 खास बातें हैं। झांकी के अग्रभाग में, फ्रंट में पारंपरिक वेशभूषा में उत्तराखंडी महिला को स्वागत करते हुए दिखाया गया है। फर्स्ट भाग है इसका जो दिख भी रहा होगा आपको। दूसरा है, पारंपरिक अनाज मडुआ, झंगोरा, रामदाना, चौलाई की खेती व राज्य पक्षी मोनाल को प्रदर्शित किया गया है। इस झांकी में इनको भी विशेष महत्व दिया गया है। और झांकी के मध्य भाग में होम स्टे को दिखाया गया। होम स्टे योजना 2018 में शुरू की गई थी और बहुत दिन दूनी रात चौगुनी स्पीड से काम कर रही है और आज की डेट पे एक बहुत नया कंसेप्ट और बहुत महत्वपूर्ण कंसेप्ट हो चुका है, आप भी समझ रहे हैं। झांकी के आखिरी भाग में all weather road, Rishikesh Karnaprayag ropeway और जो उत्तराखंड का अंतिम गांव था उससे अब प्रथम गांव के नाम से जाना जा रहा है। उत्तराखंड का प्रथम गांव माणा के लिए रोड कनेक्टिविटी को दिखाया गया है। तो all weather road, Rishikesh Karnaprayag ropeway और प्रथम गांव माणा के लिए रोड कनेक्टिविटी को दिखाया गया। तो ये झांकी के तीन भाग थे, प्रथम भाग, मध्यवर्ती भाग और उसका आखिरी भाग में क्या-क्या खास दिखाया गया। अच्छा, और क्या इसमें विशेष रहेगा झांकी के साथ साथ, चलिए उसको भी एक बार नजर मारते हैं। वैसे झांकी का केवल एक भाग मैं आपको डायग्राम के माध्यम से दिखा रहा था। वैसे महिला सशक्तिकरण, वुमेन एम्पावरमेंट का जो कंसेप्ट चल रहा है उस पर पिथौरागढ़ की भाव राग ताल नाट्य एकेडमी की आठ महिला कलाकार हिल यात्रा की प्रस्तुति देंगे। वैसे हिल यात्रा कहते हैं हम इसको, हिल यात्रा की प्रस्तुति देंगे। हिल यात्रा जो कि पिथौरागढ़ का महत्वपूर्ण लोक नृत्य है, जितना हिरण, चीतल, बैलों की जोड़ी, माँ महाकाली, एक लवा बैल और लाला लाटा लाटी की प्रस्तुति देंगे। ये हिल यात्रा उत्सव की खास प्रस्तुतियां होती हैं। हिल यात्रा वैसे भी इससे पहले भी गणतंत्र दिवस परेड में जा चुका है। तो ये इस बार का हमारा 23 से 31 जनवरी तक लाल किले में आयोजित जो भारत पर्व है उसमें उत्तराखंड की तरफ से प्रस्तुत किया जाना है। चलिए, और एक बात जो मैं पहले कह रहा था आपको कि 2023 में uttarakhand ki jhanki मानस खंड को कर्तव्य पथ पर पहला स्थान मिला था, तो इसके बाद से हमें बहुत प्रोत्साहन मिला है। इसके बाद अब ये परंपरा आई है कि हर बार हर राज्य को मौका नहीं मिलेगा, बल्कि हर दूसरे या तीसरे वर्ष मौका मिलेगा। चलो दूसरा क्वेश्चन पर पहुंचते हैं। 28 जनवरी 2024 को पौड़ी गढ़वाल के राठ महाविद्यालय पैठाणी में आयोजित सम्मेलन में समलौण संस्था द्वारा कितने व्यक्ति को समलौण सम्मान से सम्मानित किया जाएगा? समलौण सम्मान संभवतः पहली बार हम लोग सुन रहे हैं, हालांकि ये सम्मान तो हर साल होता रहता है, लेकिन इससे संबंधित जो प्रश्न यहाँ पर आ रखा है इस बार कि पर्यावरण के क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए समलौण सम्मान दिया जा रहा है, तो इसमें पर्यावरण के अलावा और क्या-क्या शामिल है। तो दूसरा हमारा टॉपिक था ये कि कहाँ समलौण सम्मान, ये समलौण संस्था देती है, कहाँ? पैठाणी, पौड़ी गढ़वाल के राठ महाविद्यालय पैठाणी में। पर्यावरण के क्षेत्र में योगदान हेतु समलौण सम्मान किन किन लोगों को दिया गया है, थोड़ा सा एक नज़र इन पर मारेंगे हम लोग, कौन कौन है। श्री सुरेश भाई, रक्षा सूत्र आंदोलन चलाया था उन्होंने टिहरी में, भिलंगना नदी के आसपास, इनके प्रणेता इनको मिलेगा। दूसरा है मितेश्वरानंद, राज्य कर अधिकारी रामनगर के। डॉक्टर अनुराधा पुंडीर, अनुभा पुंडीर। तीसरा नाम दिनेश चंद्र कुकरेती, गौरैया रक्षक हैं उत्तराखंड में। पांचवा नंबर ललिता प्रसाद ममगाई। छठा नंबर शीशपाल सिंह चौहान, वन बीट अधिकारी। ये छह बड़े नाम जिन्हें समलौण सम्मान पर्यावरण के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया गया है। अच्छा, दूसरा समलौण राठ मातृ शक्ति सम्मान चार लोगों को मिल रहा है, तो उनमें कौन कौन है? सीना बिष्ट समलौण आंदोलन की संयोजिका सीता शाह, सुषमा ढोंढियाल और बीरा देवी, ये चार बड़े नाम समलौण राठ मातृ शक्ति सम्मान। अच्छा, उसके बाद एक और समलौण पश्चिमी नयार घाटी उत्कृष्ट सेवा सम्मान के लिए किसे सम्मानित किया गया है? तो ये शिक्षा और पत्रकारिता के क्षेत्र में मिलता है। इसमें चंद्र प्रकाश नौडियाल जी शिक्षक और राकेश मण शुक्ला, राकेश, राकेश रमण शुक्ला होना चाहिए, राकेश रमण शुक्ला पत्रकारिता, ये दो बड़े नाम चंद्र प्रकाश नौटियाल और राकेश रमण शुक्ला जी पत्रकारिता के क्षेत्र में समलौण पश्चिमी नयार घाटी उत्कृष्ट सेवा सम्मान। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दो बड़े टॉपिक अब हमने कवर कर लिए हैं, थोड़ा डिटेल हो रहा है क्योंकि हमने एक वीडियो में पूरे महीने का कंप्लीट कराना है, तो उसका थोड़ा सा डिटेल होगा आपके सामने, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी पूरी तरह से। एक जिला एक उत्पाद, भारत सरकार की ओडीओपी योजना में उत्तराखंड का कौन सा जिला देश भर में कृषि श्रेणी में दूसरे स्थान पर आया है? तो उत्तरकाशी। उत्तरकाशी जिले में उत्पादित लाल चावल को केंद्र सरकार द्वारा ओडीओपी योजना में हेतु चुना गया है। तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न था। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट फिर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तीसरा चौथा क्वेश्चन है यहाँ पर, मरणोपरांत Tenzing Norgay national adventure award Uttarakhand के किस पर्वतारोही को जनवरी 2024 में दिया गया है या देने की घोषणा हुई है? तो मरणोपरांत तेनजिंग नोर्गे तो सविता कंसवाल। कौन है सविता कंसवाल, थोड़ा सा उनके बारे में। सविता कंसवाल का जन्म 1997 में उत्तरकाशी के भटवाड़ी तहसील के लोथरू गांव में हुआ है। उत्तराखंड की पर्वतारोही हैं सविता कंसवाल जी। उनकी उपलब्धियां क्या रही हैं? एवरेस्ट फतह किया था उन्होंने वर्ष 2022 में, 12 मई 2022 को। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न था। और फिर उसके ठीक 16 दिन के बाद उन्होंने मकालू पर्वत फतह कर लिया था 28 मई 2022 को। केवल सोलह दिन के 16 दिनों के अंतर्गत एवरेस्ट और मकालू पर्वत की चढ़ाई करने वाली उत्तराखंड की एकमात्र महिला है जो सोलह दिन, सोलह दिनों की कम डिस्टेंस में इन्होंने ये उपलब्धियाँ हासिल की हैं। इसके अलावा उन्होंने द्रौपदी का डांडा हिमस्खलन में उनकी मृत्यु हुई थी। उत्तरकाशी के द्रौपदी का डांडा हिमस में चढ़ाई के दौरान वहाँ पर एक एवलांच आ गया था, उसी में 4 अक्टूबर 2022 को उनकी मृत्यु हो गई थी। और छप्पन सौ सत्तर मीटर ये द्रौपदी का डांडा पर्वत है उत्तरकाशी में। और इससे पहले एक एग्जाम हुआ था तो उसमें द्रौपदी का डांडा की ऊंचाई भी पूछी हुई है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर इसे पॉइंट कर दिया। और इसके अलावा उन्होंने क्या उपलब्धि हासिल की है, तो कुछ नाम जो जो पर्वत उन्होंने छुए हैं वो है लाहौल से नेपाल का पर्वत है, तो इसके बारे में नेपाल, माउंट त्रिशूल पर्वत, त्रिशूल उत्तराखंड का, माउंट तुलियान फतह, माउंट कोलालाई फतह जम्मू कश्मीर का, और माउंट लबुचे फतह, ये सारे उन्होंने इन पर विजय प्राप्त की थी। और उसमें सबसे बड़ी उपलब्धि उनकी बाईस, बारह मई 2022 को एवरेस्ट फतह और मकालू पर्वत थी। और अंततः 4 अक्टूबर 2022 को शहीद हो गई थी वो द्रौपदी का डांडा हिमस्खलन के दौरान। और उन्हें इस बार मरणोपरांत तेनजिंग नॉर्वे से सम्मानित किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। फिर से एक महत्वपूर्ण टॉपिक आपके पास है, स्वच्छता सर्वेक्षण सम्मान 2023 का है, मतलब 2024 में मिला है लेकिन 2023 का। और स्वच्छता सर्वेक्षण जो आंकड़े मैंने कई बार आपके इंडेक्स के आंकड़े आपके सामने रखे हुए हैं, तो उसी कड़ी में एक ये टॉपिक भी है, स्वच्छ सर्वेक्षण सम्मान 2023 उत्तराखंड के किस शहर को। तो इसमें क्वेश्चन पूछा है कि उत्तराखंड के किस शहर को पहला पुरस्कार प्रदान किया गया, तो इसमें आंसर है देहरादून। तो ये पूरे भारत में प्रथम तो नहीं है, क्या स्थिति है पूरा डिटेल आपके सामने होगा, कहाँ हुआ है। तो स्वच्छ सर्वेक्षण सम्मेलन का आयोजन हुआ है भारत मंडपम में दिल्ली में 2024 का है वैसे सम्मान, लेकिन 2023 का है, मतलब 2024 में दिया गया है। तो देश के सबसे स्वच्छ शहर का लगातार सातवीं बार, सातवीं बार अवार्ड जीता है इंदौर ने। मध्य प्रदेश के, मध्य प्रदेश एमपी के इंदौर शहर को मिला है पुरस्कार लगातार सातवीं बार। और उत्तराखंड के देहरादून शहर को नॉर्थ जोन में अड़सठवीं रैंक हासिल हुई है, मतलब उत्तराखंड में पहला है लेकिन टोटल अड़सठवीं रैंक है उसे नॉर्थ जोन में। ठीक है, स्वच्छता सर्वेक्षण। चलो थोड़ा सा डिटेल करते हैं उत्तराखंड के नगर निगमों का कि क्या किसको कौन सी पोजीशन मिली हुई है। यहाँ पर आठ टॉप के नाम आए, वैसे नौ नगर निगम है उत्तराखंड, उसमें श्रीनगर का जिक्र नहीं है अभी, श्रीनगर की स्थिति सबसे कम है। तो देहरादून टॉप में है वैसे, इसकी उत्तराखंड के नगर निगमों में फर्स्ट रैंक है, लेकिन पूरे भारत में अड़सठवीं रैंक है इसकी। उसके बाद दूसरा स्थान हरिद्वार को मिला है एक सौ छिहत्तरवीं रैंक के साथ। रुड़की तीसरी रैंक मिली है उत्तराखंड में, लेकिन पूरे भारत में एक सौ अस्सीवीं रैंक। हल्द्वानी ने भी ठीक ठाक इंप्रूव किया इस बार और एक लंबी छलांग के साथ दो सौ ग्यारहवीं रैंक मिली है ऐसी पूरे भारत में। और ऋषिकेश पांचवां और तीन सौ चारवीं रैंक, कोटद्वार छठा नगर निगम और तीन सौ पांचवीं रैंक, काशीपुर सातवां तीन सौ अड़सठवीं रैंक और रुद्रपुर चार सौ सत्रहवीं रैंक।
तो ये उत्तराखंड के कुछ नगर निगम जिनको भारत की रैंकिंग के हिसाब से सेट किया है। और भारत के शहरों की बात की जाए तो इंदौर पिछले सात बार प्रथम स्थान पर है, पूरे भारत में टॉप में है। और उसके बाद इस बार सूरत, गुजरात का सूरत और नवी मुंबई, ग्रेट, ग्रेटर विशाखापट्टनम पांचवी रैंक है भोपाल की। तो ये पाँच टॉप के शहर भारत के देखे जाएँ तो इंदौर, सूरत, नवी मुंबई, ग्रेटर विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में और भोपाल मध्य प्रदेश में। अच्छा, इसके अलावा जो उसमें विशेष अवार्ड दिया गया था इस सम्मेलन या भारत मंडपम पुरस्कार में, नोएडा को पाँच सितारे स्वच्छ शहर से सम्मानित किया गया, जो पाँच स्टार पाने वाला देश का इकलौता शहर है नोएडा, ग्रेटर नोएडा खासकर। दस लाख से अधिक आबादी वाले नगर निगमों में गाजियाबाद उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर रहा है। दस लाख से अधिक आबादी वाले जो नगर निगम है उसमें गाजियाबाद टॉप में है और गंगा किनारे बसे शहरों में वाराणसी प्रथम स्थान पर रहा स्वच्छता के मामले में। तो ये पूरा आंकड़ा था भारत का और उत्तराखंड के नगर निगमों का और उत्तराखंड का। चलिए, एक महत्वपूर्ण टॉपिक आपके सामने था। अब छुटपुट और क्वेश्चन जो हमें कवर करने हैं। उत्तराखंड के किस हॉकी खिलाड़ी का भारतीय हॉकी टीम में चयन हुआ है? तो इसका आंसर है बॉबी सिंह धामी का। ये पिथौरागढ़ के कत्यानी गांव के निवासी हैं, तो ये बहुत बड़ी खुशी की बात है। हॉकी खिलाड़ी एक नए नाम बॉबी सिंह धामी, इस बार इनका चयन हुआ है। तो बॉबी सिंह धामी का संबंध हॉकी खेल से। नेक्स्ट, उत्तराखंड राज्य का पहला बालिका स्पोर्ट्स कॉलेज उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो इसका आंसर है लोहाघाट चंपावत में। तो बालिका स्पोर्ट्स कॉलेज, हम लोग तो वैसे महिला स्पोर्ट्स कॉलेज रुद्रपुर पढ़ाते हैं या बालिका स्पोर्ट्स कॉलेज, लेकिन उसको अनुमति मिलने के बावजूद भी वो नहीं बन पाया था, इस वजह से इस बार इसका उद्घाटन लोहाघाट में हुआ है। तो ये इसको ध्यान रखना पड़ेगा आप। लोहाघाट में वो जगह है छमनिया, छमनिया लोहाघाट में। बालिका स्पोर्ट्स कॉलेज की घोषणा रुद्रपुर में की गई थी, लेकिन जमीन न मिलने के कारण ये नहीं बन सका था, इस वजह से छमनिया लोहाघाट में इसका उद्घाटन हुआ है। और लोहाघाट यहाँ पर बालिका स्पोर्ट्स कॉलेज के अलावा एक स्पोर्ट्स स्टेडियम भी बना है, लोहाघाट स्टेडियम की घोषणा 2012 में हुई थी, वो लगभग अब बनकर तैयार हो चुका है, वहीं पर अब बालिका स्पोर्ट्स कॉलेज बन रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जा रहे हैं। उत्तराखंड राज्य का पहला अग्निशमन महिला आरक्षित दस्ता, उत्तराखंड राज्य का पहला अग्निशमन महिला आरक्षित दस्ता मतलब फायर वुमेन का दीक्षांत समारोह कहाँ आयोजित किया गया? तो रुद्रपुर में हुआ है इसका, अभी हाल ही में जनवरी 2024 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 22 जनवरी 2023 को अयोध्या में आयोजित प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर श्री महेश राम को हुड़का बजाने हेतु आमंत्रित किया गया, तो कहाँ के निवासी हैं? तो जो अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम था, इसमें यहाँ के संगीतज्ञ और महेश राम शर्मा जी को हुड़का बजाने हेतु आमंत्रित किया गया था, तो वो हैं सिवनी पिथौरागढ़ के रहने वाले। चलिए, जल जीवन मिशन के अंतर्गत हर नल में जल योजना के तहत पेयजल कनेक्शन लगाने में उत्तराखंड का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर आया है? तो पौड़ी गढ़वाल। तो हर नल में जल योजना के अंतर्गत उत्तराखंड का पहले स्थान पर आने वाला जिला पौड़ी गढ़वाल है, पेयजल कनेक्शन लगाने के मामले में ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 12 से 14 जनवरी 2024, सॉरी 12 से 16 जनवरी 2024 के मध्य नासिक महाराष्ट्र में राष्ट्रीय युवा महोत्सव के एकल नृत्य में उत्तराखंड का स्थान कौन सा रहा है? तो पहला स्थान है। एकल नृत्य में उत्तराखंड पहले स्थान पर है। तो कौन है वो देखते हैं थोड़ा सा। तो इस बार राष्ट्रीय युवा महोत्सव, राष्ट्रीय युवा महोत्सव कहाँ हुआ है? तो नासिक में। तो क्लियर हो गया एक प्रश्न आपको, कब हुआ है? तो 12 से 16 जनवरी 2024। 12 जनवरी को राष्ट्रीय स्वामी विवेकानंद के नाम से युवा दिवस होता है, इस वजह से वहां से शुरुआत हुई है 12 से 16 जनवरी। तो नासिक में एकल नृत्य में उत्तराखंड टॉप पर रहा है। तो आयोजन स्थल इसका नासिक में महाराष्ट्र में हुआ, 27वां आयोजन था ये। और महोत्सव की थीम इस बार क्या रही थी? तो माई भारत विकसित भारत 2024 युवाओं द्वारा युवाओं के लिए, ये इसका थीम थी नासिक में। उत्तराखंड की देहरादून निवासी सृष्टि भारद्वाज ने एकल नृत्य में राष्ट्रीय स्तर पर प्रथम स्थान प्राप्त किया। तो वो नाम जो आपको हमें चाहिए था, सृष्टि भारद्वाज, जिन्होंने एकल नृत्य में राष्ट्रीय स्तर पर पहला स्थान प्राप्त किया है। उन्होंने क्या वहां पर प्रदर्शित किया? तो सृष्टि ने कुमाऊं के घसियारी गीत पर शानदार प्रस्तुति दी है। तो राष्ट्रीय युवा महोत्सव की शुरुआत उन्नीस सौ पचानवे हुई थी और इस बार सत्ताईसवां आयोजन था जो नासिक में हुआ है। चलिए, सहयोगी संस्थाएं कौन इसे आयोजित करता है? तो इसको सहयोगी संस्थाएं राज्य और नेहरू युवा केंद्र संगठन एन के वाई एस और राष्ट्रीय सेवा योजना एन एस एस, ये इसका आयोजन करते हैं। और स्वामी विवेकानंद की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाने वाला कार्यक्रम है वैसे, जो भारत सरकार के युवा मामले और खेल मंत्रालय द्वारा राज्य सरकार के सहयोग से आयोजित किया जाता है। तो इसको युवा मामले और खेल मंत्रालय करता है भारत सरकार। उद्देश्य क्या है? मतलब चूंकि इसमें तो कल्चर का से संबंधित प्रोग्राम भी हो रहे हैं, एक मंच पर अपनी संस्कृति सांस्कृतिक शक्ति का प्रदर्शन करके युवाओं के बीच राष्ट्रीय एकता की अवधारणा स्थापित करना, सांप्रदायिक सद्भाव लाना, भाईचारे, साहस और खेल की भावना का प्रचार करना इसका उद्देश्य रहता है। तो ये था राष्ट्रीय युवा महोत्सव नासिक में उत्तराखंड की तरफ से जो पहला स्थान प्राप्त हुआ है उनका डिटेल और इसकी पूरी डिटेल राष्ट्रीय युवा महोत्सव की शुरुआत उन्नीस सौ पचानवे से हुई है इसकी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जा रहे हैं। जनवरी 2024 में उत्तराखंड में स्थित पवालगढ़ कंजर्वेशन रिजर्व का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो सीतावनी कंजर्वेशन। ये उत्तराखंड के माननीय मुख्यमंत्री द्वारा उत्तराखंड के युवाओं की अपील के परिणाम स्वरूप ये देखने को मिला है। चूंकि अब अयोध्या राम मंदिर के मद्देनजर पवालगढ़ कंजर्वेशन का नाम माता सीता के नाम से सीताबनी कंजर्वेशन रख दिया गया है, तो अपने आप में अच्छा सा प्रश्न है। चलिए अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल अब जो कि उत्तराखंड में होने जा रहे हैं, अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल 2024 में, इनके मद्देनजर उत्तराखंड में 2024 में ओलंपिक खेल का आयोजन कब प्रस्तावित है? मतलब राष्ट्रीय खेलों की रिहर्सल के रूप में ओलंपिक खेल आयोजित किए जाते हैं। तो ये ओलंपिक का मतलब यहाँ पर ओलंपिक से मतलब नहीं है, तो यहाँ पर ओलंपिक शब्द है बस, पहले ओलंपिक शब्द ही यूज प्रयोग करते थे राष्ट्रीय खेलों से पहले। तो इसमें 20 फरवरी 2024 से आयोजन होने वाले हैं ओलंपिक खेल उत्तराखंड में, जो कि अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों की रिहर्सल के रूप में काम करेंगे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, हाल ही में भारत के किस राज्य ने राजकीय होम्योपैथिक कॉलेज खोलने की घोषणा की है? तो उत्तराखंड में राजकीय होम्योपैथिक कॉलेज खोलने वाला है, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न था। जनवरी 2024 में देश के सबसे कम उम्र के आईजी कौन बनाए गए हैं? तो ये भी उत्तराखंड से संबंधित, इसलिए नाम आया अरुण मोहन जोशी जी, 40 वर्ष में, चक्रोता उत्तराखंड 2006 में 23 साल में आईपीएस बने थे और अब देश के सबसे कम उम्र के आईजी बन गए हैं। चलिए अरुण मोहन जोशी जी को बधाई है हमारी तरफ से। भारत सरकार की महत्वाकांक्षी परियोजना पीएमएफएमई, खूब चल रहा है ये मामला भी, सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्कृत इकाइयों को अपग्रेड करने के मामले में उत्तराखंड कौन से स्थान पर है? तो आठवां, एक और इंडेक्स का क्वेश्चन है आपके पास। पीएमएफएमई सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्कृत इकाइयों को अपग्रेड करने के मामले में उत्तराखंड कौन से स्थान पर है? तो आठवें स्थान पर है। तो क्या है इसका मामला देखते हैं। उत्तराखंड ने इस योजना वर्ष में लगभग 141 इकाइयों को अपग्रेड किया है। प्रथम स्थान पर कौन है देख लेते हैं, तमिलनाडु, जिसने लगभग 1219 इकाइयों को अपग्रेड किया है। तमिलनाडु पूरे भारत में टॉप पे है। और असंगठित क्षेत्र के सूक्ष्म व्यक्-, सूक्ष्म व्यक्तिगत उपक्रमों को उद्यम बनाने के साथ ही किसान उत्पादक संगठनों, स्वयं सहायता समूहों और उत्पादक सहकारी समितियों को अपग्रेड करने का मौका दिया गया है, ताकि ऐसे उत्पादक समूह अपने उत्पाद की ब्रांडिंग और मार्केटिंग के साथ स्टोरेज, पैकिंग और प्रसंस्करण की आधुनिकतम सुविधाओं का फायदा उठा सकें और आधुनिक तकनीकों से लैस हो सकें और उन्हें पेशेवर और तकनीकी सहायता भी मिल सके भारत सरकार की तरफ से। इसलिए अपग्रेड करना पड़ता है। पीएमएफएमई का यही उद्देश्य भी है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है पीएमएफएमई का उद्देश्य क्या है। तो इस बार उत्तराखंड आठवें स्थान पर और पहले स्थान पर तमिलनाडु था। और क्या है इसका उद्देश्य, तो ये पूरा डिटेल हमने पढ़ा था कि इसके तहत क्या किया जाता है, अपग्रेड किया जाए, मतलब बहुत सारे ऐसे उपक्रमों को अपग्रेड करने से संबंधित। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न। मानसखंड मंदिर माला मिशन के तहत बाहरी राज्य के पर्यटकों को उत्तराखंड पर्यटन से जोड़ने हेतु आगामी 15 अप्रैल 2024, आने वाले 15 अप्रैल को किन दो शहरों के मध्य मानसखंड रेल सेवा की शुरुआत होने जा रही है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मानसखंड मंदिर माला मिशन चल रहा है और एक बहुत बड़ा सा प्रोजेक्ट भारत सरकार का। 15 अप्रैल 2024 से एक रेल चलने वाली है कोलकाता से टनकपुर, उत्तराखंड के टनकपुर को और पश्चिम बंगाल के कोलकाता को जोड़ेगी। तो ये है 15 अप्रैल 2024 से इसकी शुरू होने वा-, शुरुआत होने वाली मानसखंड रेल मिशन की शुरुआत। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व के सबसे बड़े गुरुकुल का शिलान्यास जनवरी 2024 में रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने कहाँ से किया है? तो उत्तराखंड के हरिद्वार से किया है। हरिद्वार यहाँ पर बन गया है उत्तरा पूरे भारत का सबसे बड़ा गुरुकुल। और ये स्वामी दर्शनानंद महाराज की जयंती के अवसर पर, जो गुरुकुल के संस्थापक सदस्य रहे हैं, उनके अवसर पर, आ, उनकी जयंती के अवसर पर इसकी शुरुआत की है राजनाथ सिंह जी ने। तो देखिए इसका सबसे बड़ा गुरुकुल होगा अभी हरिद्वार। नेक्स्ट प्रश्न आ रहा है, उत्तराखंड में दीदी भुली महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? तो उत्तरा उत्तरकाशी में हुआ है दीदी भुली महोत्सव जनवरी 2024 में। चलिए नेक्स्ट, मिलेट्स मिशन योजना के अंतर्गत मंडुआ खरीद में उत्तराखंड का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर आया है? तो चमोली। मंडुआ खरीद के मामले में अभी वर्तमान में चमोली उत्तराखंड का वो जिला है जो पहले स्थान पर है। तो अच्छा सा प्रश्न मिला फिर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड की दूसरी वाणिज्यिक दूसरी वाणिज्यिक कोर्ट किस शहर में स्थापित की गई? तो हल्द्वानी में। ये अच्छा सा प्रश्न फिर से एक वन लाइनर क्वेश्चन है कि उत्तराखंड की दूसरी वाणिज्यिक कोर्ट किस शहर में स्थापित की गई? तो हल्द्वानी नैनीताल में। और इससे पहले प्रथम वाणिज्यिक कोर्ट देहरादून में, एकमात्र वाणिज्यिक कोर्ट जो इससे पहले चल रही थी देहरादून में थी 2015 से, और लेकिन इस बार 2024 में उत्तराखंड की दूसरी वाणिज्यिक कोर्ट की स्थापना हल्द्वानी में हुई है। नेक्स्ट, 26 जनवरी 2024 के गणतंत्र दिवस, आज ही के दिन की बात हो रही है, के अवसर पर उत्तराखंड में कितने पुलिसकर्मियों को सम्मानित किया गया है या किया जाना है, प्रस्तावित हुआ है? तो 26 लोगों को। चूंकि ये वीडियो इस पूरे महीने का डिटेल है, इस वजह से मतलब आने वाले एक दो दिन में क्या होगा उसकी भी पूरी संभावना मद्देनजर रखते हमने भी वीडियो बना रखा है। तो सम्मानित किया जाना प्रस्तावित है, ये लिख देता हूं। तो 26 लोगों को, कुल 26 पुलिसकर्मी सम्मानित किए गए हैं। अब तो लगभग सम्मानित किया जा चुका होगा जब हम वीडियो बना रहे हैं, लगभग ढाई बजे है। इसमें कौन है? तीन राज्यपाल उत्कृष्ट सेवा पदक मिलेगा, चार लोगों को उत्कृष्ट सेवा सम्मान दिया जाएगा और 19 लोगों को सराहनीय सेवा सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। ये वो पुलिसकर्मी जिन्होंने रात दिन अपनी सेवाएं देकर ये सब काम किए हैं। तो कौन वो नाम है थोड़ा सा, विपिन चंद्र पंत जी, सीओ चंपावत के राज्य राज्यपाल उत्कृष्ट सेवा पदक, गजपाल सिंह रावत प्ला, प्लाटून कमांडर और धनीलाल चालीसवीं वाहिनी पीएसी सीएम सुरक्षा में तैनात है जो, ये तीन बड़े नाम जिन्हें राज्यपाल उत्कृष्ट सेवा सम्मान पदक से दिया जाए गया होगा। और उत्कृष्ट सेवा सम्मान अजय रावत जी निरीक्षक पुलिस मुख्यालय, श्यामलाल जी निरीक्षक निरीक्षक यातायात और गोविंद सिंह मेहता जी एसआई नैनीताल, ये तीन बड़े नाम उत्कृष्ट सेवा सम्मान से सम्मानित किए जाने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। और एक छोटा सा क्वेश्चन फिर से, उत्तराखंड के किस स्थान से जनवरी 2024 में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा प्रसार भारती का एफएम रिले केंद्र शुरू किया गया है? तो ये है आंसर, हल्द्वानी नैनीताल के तहसील परिसर से इसकी शुरुआत हुई है। उत्तराखंड का एफएम भारत, प्रसार भारती एफएम रिले केंद्र, प्रधानमंत्री मोदी ने इसका उद्घाटन किया, मतलब यहीं आकर नहीं किया है, ऑनलाइन उसका उद्घाटन हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, उत्तराखंड की किस नदी के समीप खुदाई के दौरान चार मुगलकालीन सिक्के प्राप्त हुए? ये हिस्ट्री का क्वेश्चन है। ये गौला नदी जो कि पहाड़ पानी से निकलकर रानीबाग हल्द्वानी होते हुए किच्छा में चली जाती है और तराई भाबर का क्षेत्र इसमें आता है, तो यहीं पर चार मुगलकालीन सिक्के मिले हैं वर्तमान में, जो मतलब तुर्की और फारसी भाषा में लिखे हैं, तो अनुमान लगाया गया कि वो होंगे। उत्तराखंड के किस शिक्षक को सामाजिक कार्य हेतु टीचर आइकॉन अवार्ड 2024 से सम्मानित किया गया? तो इनका आंसर है रोशन बलूनी जी, कोटद्वार, पौड़ी गढ़वाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, 26 जनवरी 2024 को गणतंत्र दिवस के अवसर पर उत्तराखंड की किस महिला ग्राम प्रधान को राष्ट्रपति के रात्रि भोज का न्योता मिला है? तो इसका आंसर है ममता बोरा। कौन है ममता बोरा? 21 साल में ग्राम प्रधान बनी ममता पिथौरागढ़ के डीडी हाट विकासखंड के ग्राम ननकुड़ी की है, मतलब डीडी हाट के ननकुड़ी ग्राम की ग्राम प्रधान है जो मात्र 21 साल में बनी है। उन्होंने अपने ग्राम में कुछ इनोवेशन किए हैं। क्या किया? गांव में वैज्ञानिक खेती की शुरुआत की उन्होंने, सड़क विकास किया, सड़क को परिवहन मार्गों से जोड़ा, खेती और दुग्ध उत्पादन को बाजार प्रदान किया और महिला संरक्षण कार्यशालाओं का आयोजन किया वहां पर। इस वजह से उन्हें ये मौका मिला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौबीस जनवरी 2024 को उत्तराखंड राजभवन में मैं उत्तराखंड बाल अधिकार संरक्षण आयोग की ओर से किस जिले की बालिका आराधना को सम्मानित किया गया है? यह है पौड़ी गढ़वाल खिरसू ब्लॉक भटौली गांव की। क्या किया है इन्होंने? आराधना ने गुलदार के हमले से अपने भाई की रक्षा की है, तो उन्हें वीरता के लिए और साहस के लिए पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड अल्पसंख्यक आयोग के कार्यवाहक अध्यक्ष कौन है कह रहे हैं, तो इकबाल सिंह को बनाया गया। अभी कार्यवाहक अध्यक्ष हैं, परमानेंट नहीं है। इकबाल सिंह पहले उपाध्यक्ष थे, तो अब वर्तमान में उन्हें अध्यक्ष बनाया गया है। देवभूमि उत्तराखंड के किस व्यक्ति को राजस्थान का मुख्य सचिव बनाया गया है? तो आंसर है सुधांशु पंत जी, बेरीनाग के रहने वाले, उन्हें राजस्थान का मुख्य सचिव बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड के किस स्थान पर हाल ही में प्रागैतिहासिक कालीन रॉक पेंटिंग चित्रकारी के प्रमाण मिले हैं? तो बेरीनाग पिथौरागढ़, बेरीनाग में गुफा मिली है, वहां से प्रागैतिहासिक कालीन प्री हिस्ट्री के रॉक पेंटिंग प्राप्त हुए हैं, जैसे लाखोडियार वगैरह में मिले हैं वैसे। तो ये भी हिस्ट्री का क्वेश्चन था, दो हिस्ट्री के क्वेश्चन आपको मिल चुके हैं अभी, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, टॉपिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 25 जनवरी 2024 मतलब एक दिन पहले यानी कल, बीते हुए कल को घोषित पद्म पुरस्कारों की लिस्ट में उत्तराखंड के किसने पुरस्कार जीता है उत्तराखंड में? तो पद्म पुरस्कार घोषित हो चुके हैं जो आज पेपर में आप पढ़ भी रहे होंगे। डॉक्टर यशवंत सिंह कठौच उत्तराखंड की तरफ से। तो पद्म पुरस्कारों का डिटेल तो भारत के करंट अफेयर में होगा, इसके बाद जो वीडियो बनेगा, लेकिन फिर भी यहाँ पर थोड़ा हल्का हल्का मैं आपके सामने रख देता हूँ, चूँकि ये पुरस्कार कल रात दिए हैं तो आज ही आपके सामने आए होंगे। तो 2024 भारत रत्न तो पहले ही मिल गया था, खैर स्वर्गीय श्री कर्पूरी ठाकुर जो बिहार के दो बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं, उनको भारत रत्न मिला है इस बार, काफ़ी समय के बाद भारत रत्न मिल पाया है। तो ये तो पहले ही मिल गया था, लेकिन जो कल पुरस्कार मिले हैं उसमें कुल विजेता रहे हैं इस बार एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस पद्म पुरस्कार मिले हैं कल 132, उसमें कुल 30 महिलाओं को मिले हैं और उसमें 5 पद्म विभूषण, 17 पद्म भूषण और 110 लोगों को पद्मश्री दिया गया। ये कल शाम को जो पुरस्कार दिया उनकी डिटेल है। इनका डिटेल मैं अलग से एक वीडियो बना के करूंगा पूरा, किसको कहाँ से मिला, कौन कहाँ से बिलोंग करता है। लेकिन पद्मश्री पाने वाले उत्तराखंड के व्यक्ति हैं डॉक्टर यशवंत सिंह कठौच, जिनकी बात मैं कह भी रहा था। इतिहासविद, पुरातत्वविद, कहाँ के हैं? मूल निवास पौड़ी गढ़वाल, सौंतकोट पट्टी, मासों गांव के हैं और जन्म 27 दिसंबर 1935 को इनका जन्म हुआ है। मतलब छब्बीस यानी कल इनका जन्म दिवस होगा इसके हिसाब से जो मेरे पास लिखा हुआ है। प्रमुख रचनाएं उनकी, वो रचनाएं हम खुद भी पढ़ते रहते हैं, चूँकि हम भी इतिहास के स्टूडेंट हैं तो उनकी रचनाओं को हम बहुत अच्छी तरह जानते भी, समझते भी हैं, हमने उन्हें पढ़ा भी है। तो मध्य हिमालय का पुरातत्व उन्नीस सौ इक्यासी में, उत्तराखंड की सैन्य परंपरा 1994, संस्कृति के पदचिन्ह उन्नीस सौ छियानवे, मध्य हिमालय ग्रंथमाला, प्राचीन तथा मध्यकालीन भारतीय नगर कोष, मध्य हिमालय खंड दो और खंड तीन, और जो बुक्स हमारे हाथ में रहती है हमेशा वो है उत्तराखंड का नवीन इतिहास और गढ़वाल के प्रमुख अभिलेख और मुद्राएं, ये सब। और एटकिंसन के हिमालय गजेटियर का समीक्षात्मक संपादन भी किया उन्होंने और उसको, उसकी त्रुटियों को दूर भी किया है। तो ये है जनवरी 2024 का पूरा लेखा जोखा कंप्लीट अभी तक का, मतलब कल जो पुरस्कार दिए गए हैं तब तक का पूरा डिटेल है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और इसी कड़ी में मैं आपके सामने आता रहूँगा लगातार उत्तराखंड के करंट अपडेट्स के साथ। और एक दो दिन के बाद फिर से आपको इंडियन करंट अपडेट्स की पूरी लिस्ट मिलेगी, वहाँ पर पद्म पुरस्कार का पूरा डिटेल होगा। और इसके अलावा जो जो भी करंट में इंडियन करंट में महत्वपूर्ण टॉपिक है वो है। फिर एक बार उम्मीद करता हूँ कि ये दो किताबों के साथ फिर से एक उत्तराखंड के इतिहास पर मेरे द्वारा लिखी गई पुस्तक ऑल इन वन, जो कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी और कल्चर पर आधारित है, और एक उत्तराखंड की ईयर बुक जो कि हर साल की एक ईयर बुक होती है और उत्तराखंड नहीं बल्कि उत्तराखंड से बाहर यानी दिल्ली में, लखनऊ में भी ये जाती रहती है। और उत्तराखंड के सरकारी संस्थानों में बहुत जगह इसकी पहुंच है और ये आपके पास रहेंगे उम्मीद करता हूँ। आज की क्लास समाप्त करने जा रहा हूँ यहीं पर। जय हिंद, जय उत्तराखंड, भारत माता की जय।